दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की जमानत और रिमांड पर जमकर बहस हुई। एक और मनीष सिसोदिया ने जमानत की याचिका दायर की थी, तो वहीं ED ने उन्हें 9 मार्च को मनीष सिसोदिया से करीब 8 घंटे की पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया। ED ने कोर्ट में बताया कि कुछ खास कारोबारियों की कमाई के लिए आबकारी नीति में खास व्यवस्था की गई थी। उन्हें बारह फीसदी का मार्जिन बढ़ाने का फैसला किया गया था, लेकिन पूछताछ में मनीष सिसोदिया सहयोग नहीं कर रहे हैं। वहीं मनीष सिसोदिया ने तिहाड़ जेल से देश के नाम पत्र लिखा है। इस पत्र में सिसोदिया ने लिखा, बीजेपी लोगों को जेल में डालने की राजनीति करती है, हम बच्चों को पढ़ाने की राजनीति कर रहे हैं। जेल भेजना आसान है, बच्चों को पढ़ाना बहुत मुश्किल है। राष्ट्र शिक्षा से आगे बढ़ेगा, जेल भेजने से नहीं। तो उधर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट कर विरोधी पार्टियों पर निशाना साधा और कहा, हिरण्यकश्यप अपने आप को भगवान मान बैठा था, उसके प्रहलाद को ईश्वर की राह से रोकने के अनेक प्रयत्न किए, जुल्म किए। आज भी कुछ लोग अपने आप को भगवान मान बैठे हैं। देश और बच्चों की सेवा करने वाले प्रहलाद को कारागृह में डाल दिया, पर ना प्रहलाद को वो तब रोक पाए थे, ना अब रोक पाएंगे। aam aadmi party के आरोपों के बाद बीजेपी ने जोरदार पलटवार किया। वहीं कांग्रेस ने दिल्ली की नई आबकारी नीति के तार पंजाब से जुड़े होने की आशंका जताई। इन सबके बीच सोशल मीडिया पर बीजेपी और aam aadmi party के बीच पोस्टर वॉर भी जारी है। बीजेपी ने पोस्टर जारी कर अरविंद केजरीवाल को घेरा, तो aam aadmi party ने केंद्र सरकार पर एजेंसियों का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया।